हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आज मैं आपके साथ इस beautiful design की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। ये design, ये पैटर्न देखिए हमारा कितना सुंदर, कितना प्यारा design है ना। इस बॉर्डर की वीडियो मैंने पहले आपके साथ शेयर की हुई है, अगर देखना चाहते हो तो मेरे चैनल पर है, आप देख सकते हो। आज मैं इस design की वीडियो आपके साथ शेयर करूंगी। इस design को आप ladies के cardigan में, jacket में या फिर कुर्ती में, ब्लाउज़ में, बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा design है। इसे बनाने के लिए जो हमें फंदे चाहिए वो 18 के, 18 के मल्टीपल से, जैसे 18 फंदे, 18 फंदे, 18 फंदे ऐसे काउंट करते हुए जाइए। लास्ट में आपके दो फंदे एक्स्ट्रा होंगे तो ये design आपका अच्छे से सेट हो जाएगा। बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा, लाजवाब design है। सीधी तरफ से इस तरह से और उल्टी तरफ से ये इस तरह से बनकर आएगा। दोनों तरफ से फिनिशिंग से ही ये design बनता है। आज मैं आपको इसका एक design बनाकर दिखाऊंगी। देखिए, एक design मतलब कि ये इतना design बनाकर दिखाऊंगी। उसी design को आपने बार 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 रिपीट करते जाना है। सिलाई में यहाँ पर फंदे ले लिए हैं, ट्वेंटी फंदे डाले हैं, बीस फंदे हमने सिलाई में। फंदे डालने के बाद आपने नीचे पहले बॉर्डर बनाना चाहो तो बॉर्डर बना सकते हो, उसके बाद आगे हमने design को स्टार्ट करना है। तो सीधी तरफ से design की फर्स्ट रो आएगी, इस फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ कर लेंगे, पांच फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। पांच फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब एक फंदा ये, एक ये, इन दोनों फंदों में आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे। दो का एक करने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे क्योंकि यहाँ पर हमने जाली डालनी है। अब इन चार फंदों को ट्विस्ट करना है, पहले इन दो फंदों को, फिर इन दो फंदों को। इस फर्स्ट फंदे को छोड़ेंगे, सेकंड फंदे में आगे से ऐसे सिलाई डालेंगे, निकाला, अब इसे ले लिया ऐसे पीछे लेफ्ट निडल में, इस फंदे को आगे डाल लेंगे। अब धागा अपनी तरफ रखेंगे क्योंकि यहाँ पर जाली भी डालनी है और इस फंदे को ऐसे सीधा बना लेंगे। अब ये वाला फंदा भी सीधा। ये दो फंदे बनाने के बाद अब फिर से इन दो फंदों को हमने ट्विस्ट करना है, इस फंदे को यहाँ पर और इस फंदे को यहाँ लेके आना है, तो पीछे से सिलाई डाल लेनी है। निकाला, अब इस फंदे को हमने पहले ऐसे लेफ्ट निडल में ले लिया, अब इसे घुमा के आगे ले आए। अब इन दोनों फंदों को सीधा बनाएंगे, एक, दो।
ठीक है, ये चार फंदों का ऐसे डिज़ाइन बन गया। अब धागा अपनी तरफ़ करेंगे। अब फिर से हमने यहाँ पर दो का एक करना है और जाली डालनी है। इस फंदे को उतार कर ऐसे सीधा कर लेंगे। एक फंदा ये, एक फंदा ये, इन दोनों में पीछे से सिलाई डालेंगे, दो का एक कर देंगे इस तरह से। धागा अपनी तरफ़ करते हुए जब इस फंदे को हमने देखिए दो का एक किया ना सीधा बनाते हुए, तो ये बल आ गया सिलाई पर, इसी को जाली बोलते हैं। अब धागा अपनी तरफ़ करेंगे, पाँच फंदे उल्टे बनाएँगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब देखिए फ्रेंड्स, ये अठारह फंदों का डिज़ाइन है। इन्हीं अठारह फंदों को आपने बार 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 रिपीट करते जाना है। पाँच फंदे पहले उल्टे बनाएँगे, फिर आगे से सिलाई डालेंगे, दो फंदों में दो का एक करेंगे, जाली डालेंगे, पहले इन दो फंदों को ट्विस्ट किया, फिर इन दो फंदों को ट्विस्ट किया, फिर से जाली डाली, दो का एक किया, पाँच फंदे उल्टे। अब फिर से आपने इसी डिज़ाइन को रिपीट करना है। यहाँ पर फिर से आपके पाँच फंदे ये उल्टे आएँगे, तो टोटल ये बीच में आपके दस दस फंदे उल्टे होंगे, ठीक है। अब ये एक फंदा लास्ट वाला सीधा। ऐसे करते हुए डिज़ाइन की पहली सिलाई हमने बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब सेकंड रो बनानी है उल्टी तरफ़ से, तो देख लीजिए कैसे बनेगी। इस फ़र्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा दूसरी तरफ़ करेंगे। अब ये पाँच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर धागा अपनी तरफ़ करेंगे। अब ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ फंदे उल्टे। फिर धागा दूसरी तरफ़, पाँच फंदे सीधे, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब पूरी सिलाई में हमने इन्हीं फंदों को दोहराना है। एस स्टिच को छोड़ेंगे, देखिए यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, पाँच फंदे सीधे, आठ फंदे उल्टे, पाँच फंदे सीधे। बार बार इन्हीं फंदों को दोहराने के बाद लास्ट में ये एक फंदा बचेगा जिसे उल्टा बना लेंगे। ऐसे करते हुए डिज़ाइन की सेकंड रो भी पूरी बनाकर हमने कंप्लीट कर ली है, सॉरी। अब सीधी तरफ़ से डिज़ाइन की ये थर्ड रो है हमारी, तीसरी सिलाई। फ़र्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ़, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। चार फंदे उल्टे बनाने के बाद अब धागा दूसरी तरफ़ करेंगे, ये एक सीधा फंदा, ये उल्टा फंदा, इन दोनों में आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे। अब इस जाली वाले फंदे को हमने सीधा बना लेना है। अब धागा अपनी तरफ़ करेंगे। अब देखिए जैसे हमने पहले इन फंदों को खोला था, अब इन फंदों को हमने बंद करना है। तो ये वाला फंदा हमारा यहाँ पर और ये वाला फंदा हमारा यहाँ आएगा। तो पीछे से, अब पीछे से हमने सेकंड फंदे में ऐसे सिलाई डालनी है, निकाला, इस फंदे को हमने यहाँ पर और इसे यहाँ कर लेना है। धागा अपनी तरफ़ रखते हुए देखिए हमने इसे बनाना है तो यहाँ पर हमारी जाली भी डल गई और ये दो फंदे सीधे। अब सेम ऐसे ही इन दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे, आगे से सिलाई डालेंगे सेकंड फंदे में, निकाला, इस फंदे को पीछे से देखिए ऐसे सिलाई में ले लिया लेफ़्ट नीडल में, इसे आगे ले आए। अब इन दोनों को सीधा बना देंगे। अब धागा अपनी तरफ़ करेंगे क्योंकि यहाँ पर जाली डालेंगे, ये जाली वाले फंदे को सीधा बनाएँगे। अब इस फंदे को उतार कर ऐसे सीधा करेंगे, ये सीधा फंदा, ये उल्टा फंदा, पीछे से सिलाई डालते हुए हमने दो का एक कर देना है। धागा अपनी तरफ़, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। अब देखिए हमने क्या करना है, फ़र्स्ट फंदा स्टिच का इसे उतार लेंगे, फिर उसके बाद चार फंदे उल्टे, आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएँगे, जाली डालेंगे। फिर देखिए जैसे फंदों को हमने पहले ऐसे डब्बी को खोला था वैसे ही बंद कर दिया, ठीक है। फिर जाली डाली, एक फंदा सीधा, फिर दो का एक किया, फिर चार फंदे उल्टे। सेम ऐसे ही पूरी सिलाई में अपने फंदों को दोहराते जाना है। लास्ट का फंदा एक एस स्टिच का जिसे सीधा बना लेंगे। ऐसे करते हुए डिजाइन की तीसरी सिलाई हमारी बनकर पूरी कंप्लीट है। अब फोर्थ रो, फर्स्ट फंदे को उतारिए, धागा दूसरी तरफ कर लेंगे। अब ये चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। धागा अपनी तरफ करेंगे। अब ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। दस फंदे उल्टे बनाने के बाद धागा दूसरी तरफ, चार फंदे सीधे। अब देखिए इस फर्स्ट फंदे को छोड़ेंगे, चार फंदे सीधे, दस फंदे उल्टे, चार फंदे सीधे। इसी डिजाइन को पूरी सिलाई में हमने रिपीट करते जाना है। पूरी सिलाई में रिपीट करने के बाद लास्ट में ये एक फंदा है जिसे उल्टा बना लेंगे। अब पांचवी सिलाई सीधी तरफ से देखिए कैसे बनेगी। इस फर्स्ट फंदे को उतार देंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे। अब ये एक, ये दो, ये तीन फंदे उल्टे। अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, एक उल्टा फंदा एक सीधा फंदा, आगे से सिलाई डालेंगे दोनों में, दो का एक कर देंगे। अब ये दो फंदे सीधे, एक, दो। अब धागा अपनी तरफ़ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे। अब ये चार सिलाइयों का हमारा डिज़ाइन है। देखिए, चार सिलाइयों में ये ऐसे डिज़ाइन बनेगा, एक बार खुलेगा, एक बार बंद होगा। उन्हीं चार सिलाइयों को हमने बार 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 रिपीट करते जाना है। अब फिर से देखिए, जैसे फ़र्स्ट रो में यहाँ पर किया था, इस फ़र्स्ट फंदे को छोड़ेंगे, सेकंड फंदे में ऐसे आगे से सिलाई डालेंगे, निकाला। अब इसे पीछे से यहाँ ले आए और इसे ऐसे आगे डाल लिया। धागा अपनी तरफ़ रखेंगे और इन दोनों फंदों को हम ऐसे सीधा बना देंगे। अब फिर से इसी डिज़ाइन को रिपीट करेंगे। ये वाला फंदा हमारे यहाँ पर, ये वाला फंदा हमारा यहाँ आएगा। तो पीछे से पहले सेकंड फंदे में ऐसे सिलाई डाल लेंगे, निकालेंगे इस फंदे को यहाँ और इसे आगे ले आएँगे और दोनों फंदों को हम सीधा बना लेंगे। अब धागा अपनी तरफ़ करेंगे क्योंकि यहाँ पर हमने जाली डालनी है और दो फंदे हमने सीधे बना लेने हैं। अब इस फंदे को उतार कर ऐसे सीधा करेंगे, एक सीधा और एक उल्टा फंदा पीछे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ़ करते हुए ये तीन फंदे उल्टे बनाएँगे और एक फंदा सीधा। देखिए इस तरह से। अब उल्टी तरफ़ से फ़र्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा दूसरी तरफ़ करेंगे। अब ये एक, दो, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ़ करेंगे। अब ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ़, तीन फंदे सीधे। अब पूरी सिलाई में हमने इसी डिज़ाइन को रिपीट करना है। तीन फंदे सीधे, बारह फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे। बार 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 आपने इसी डिज़ाइन को दोहराते जाना है। लास्ट में आपका ये एक फंदा उल्टा आएगा। अब सीधी तरफ़ से फ़र्स्ट फंदे को उतारिए। उतारने के बाद धागा अपनी तरफ़ कर लीजिए। दो फंदे हम उल्टे बनाएँगे। फिर धागा दूसरी तरफ़, एक फंदा ये, एक ये, आगे से सिलाई डालेंगे। इन दो फंदों में दो का एक कर देंगे। दो का एक करने के बाद ये एक, ये दो, ये तीन फंदे सीधे। फिर यहाँ पर जाली डालेंगे तो धागा अपनी तरफ़ करेंगे। अब देखिए जैसे पहले हमने ये डब्बी को खोला है, अब ऐसे ही हमने इस डब्बी को बंद करना है। तो पीछे से सेकंड फंदे में सिलाई डालेंगे, निकाला, आगे से इस फंदे को ले आए बीच में और इसे बाहर इस तरह से। धागा अपनी तरफ़ करते हुए हमने हर बार बनाना है इसे, क्योंकि यहीं पर हमारी जाली डलेगी। अब फिर से इन दो फंदों को भी ट्विस्ट करना है, आगे से सिलाई डाल लेनी है इस सेकंड फंदे में। इसे निकाला, यहाँ ले आएँगे और इसे बीच में। अब इन दोनों फंदों को सीधा बना देंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे क्योंकि यहाँ पर जाली डालेंगे। ये एक, ये दो, ये तीन फंदे सीधे। अब इस फंदे को उतारकर सीधा करेंगे, सीधा और उल्टा फंदा पीछे से सिलाई डालते हुए दो का एक। धागा अपनी तरफ करते हुए लास्ट के ये दो फंदे उल्टे। तो देखिए अब सीधी सिलाई में हमने क्या किया है, दो फंदे उल्टे बनाए हैं, फिर यहाँ पर दो का एक किया, तीन फंदे सीधे, जाली डाली। अब फंदों को फिर से इन दो फंदों को ट्विस्ट किया, इन दो फंदों को ट्विस्ट किया, जाली डाली, तीन फंदे सीधे, दो का एक, दो फंदे उल्टे। लास्ट में ये एक फंदा बचेगा जिसे सीधा बना देंगे इस तरह से। देखिए अब उल्टी तरफ से धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करेंगे। अब ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। चौदह फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे। अब पूरी सिलाई में आपने इसी डिजाइन को दोहराते जाना है। दो फंदे सीधे, चौदह फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे। लास्ट में ये एक फंदा बचेगा, धागा अपनी तरफ करते हुए जिसे उल्टा बना लेंगे। अब सीधी तरफ से देखिए कैसे करेंगे। इस फर्स्ट फंदे को उतारे, धागा अपनी तरफ किया, ये एक फंदा उल्टा बनाएंगे। फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे, ये उल्टा फंदा सीधा फंदा आगे से सिलाई डाल देंगे, दो का एक कर देंगे। दो का एक करने के बाद अब ये एक, ये दो, ये तीन, ये चार फंदे सीधे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे। अब फिर से हमने यहाँ पर वही design बनाना है। इस फर्स्ट फंदे को छोड़ देना है, सेकंड फंदे में ऐसी सिलाई डालेंगे, निकाला, फर्स्ट फंदे को पीछे से यहाँ ले आएंगे, आगे इसे। अब धागा अपनी तरफ रखते हुए हमने इन दोनों फंदों को सीधा बना लेना है। अब ये वाला फंदा यहाँ इस फंदे को अंदर लेके आएंगे तो पीछे से सिलाई डाल लेंगे, ऐसे सेकंड फंदे में निकाला। अब इस फंदे को यहाँ, इसे यहाँ ले आए और इन दोनों फंदों को हमने सीधा ही बना लेना है, एक और ये दो। धागा अपनी तरफ यहाँ पर हमने जाली डालनी है, एक, दो, तीन, चार फंदे सीधे। अब इस फंदे को सीधा करते हुए यहाँ पर पीछे से सिलाई डालते हुए दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा।
अब देखिए, इस फ़र्स्ट फंदे को छोड़ेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएँगे। उल्टा बनाने के बाद यहाँ पर उल्टा फंदा, सीधा फंदा दो का एक करेंगे, फिर तीन, चार फंदे हमारे सीधे जाली डालेंगे, फिर से फंदों को ट्विस्ट करेंगे, जाली डालेंगे, चार फंदे सीधे, फिर से दो का एक करेंगे, एक फंदा उल्टा और ये लास्ट का फंदा सीधा। इसी डिज़ाइन को सेम आपने ऐसे ही दोहराते जाना है। अब उल्टी तरफ़ से, उल्टी तरफ़ से भी बिल्कुल आसान है, फंदे जैसे दिख रहे हैं उल्टी तरफ़ से बिल्कुल पता लगने लग जाएगा आपको। फ़र्स्ट रो के बाद जब सेकंड रो बना लेंगे, सेकंड के बाद तो अपने आप दिखते हैं। देखिए उल्टे फंदे कम होते, सॉरी सीधे फंदे कम होते जाएँगे, उल्टे फंदे बढ़ते जाएँगे। एक फंदा सीधा बनाएँगे, फिर धागा अपनी तरफ़ करते हुए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। सोलह फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। अब पूरी सिलाई में आपने इसी डिज़ाइन को बार बार रिपीट करते जाना है। पहला फंदा उतारना है, एक फंदा सीधा, सोलह फंदे उल्टे, फिर एक फंदा सीधा। लास्ट में ये एक फंदा बचेगा जिसे उल्टा बना लेंगे। अब सीधी तरफ़ से डिज़ाइन की हमारी ग्यारहवीं सिलाई है। तो ग्यारहवीं सिलाई में देखिए हमने क्या करना है, फर्स्ट फंदे को उतार देना है। उतारने के बाद अब यहाँ पर कोई उल्टा फंदा नहीं है क्योंकि यहाँ पर दो का एक कर देना है, ऐसे आगे से सिलाई डालते हुए। दो का एक करने के बाद अब ये एक, दो, तीन, चार, पाँच फंदे सीधे। फिर धागा अपनी तरफ़ यहाँ पर जाली डालेंगे और जैसे इस डब्बी को खोला था अब हमने यहाँ पर बंद करना है, तो पीछे से सिलाई डालनी है सेकंड फंदे में। फर्स्ट फंदे को अंदर ले आएँगे, इस सेकंड फंदे को बाहर। अब धागा अपनी तरफ़ ही रखते हुए हमने दोनों फंदों को सीधा बना दिया। अब फिर से ऐसे ही फंदों को ट्विस्ट करना है। इस सेकंड फंदे में सिलाई डालेंगे, फर्स्ट फंदे को यहाँ पर ऐसे ले आएँगे, सेकंड को आगे और दोनों को देखिए एक और ये दो सीधा बना लेंगे। देखिए ऐसे डब्बी बंद होगी ना ये। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे। अब ये एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब इस फंदे को ऐसे उतार कर सीधा करेंगे, दोनों में सिलाई डालेंगे पीछे से दो का एक। अब डिज़ाइन को, इसी डिज़ाइन को पूरी सिलाई में आपने रिपीट करते जाना है। फर्स्ट फंदे को उतारना है, यहाँ पर दो का एक कर देंगे। दो का एक करने के बाद दो, चार, एक, पांच फंदे सीधे जाली डालेंगे, फिर से फंदों, सॉरी छः फंदे सीधे इसे छोड़ेंगे। देखिए दो, चार, छः।
फिर जाली डालेंगे, फिर फंदों को ट्विस्ट करेंगे, फिर से जाली डालेंगे, फंदों को सीधा बनाएँगे, दो का एक करेंगे और लास्ट के फंदे को सीधा बना लेंगे। इस तरह से करते हुए डिज़ाइन की ग्यारहवीं सिलाई हमने पूरी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब बारहवीं सिलाई बनानी है हमने उल्टी तरफ़ से, जो पूरी फ्रेंड्स उल्टी बनेगी। यहाँ पर सीधा फंदा देखिए कोई नहीं बचा है तो उल्टी तरफ़ से हमारे ये पूरी रो उल्टी ही बनेगी, ठीक है। देखिए इस तरह से सीधी तरफ़ से ये हमारा डिज़ाइन है। इन्हीं बारह सिलाइयों को आपने बार बार दोहराते जाना है। अब यहाँ से फ़र्स्ट रो आपने स्टार्ट कर लेनी है। उल्टी सिलाई बनाएँगे पहले, फिर सीधी तरफ़ से फ़र्स्ट फंदे को उतारेंगे। ये पाँच फंदे उल्टे बनाएँगे। पाँच फंदे उल्टे बनाने के बाद देखिए इन दो फंदों को दो का एक करेंगे, जाली डालेंगे। इन चार फंदों को फिर से वैसे ही बनाना है, फिर से इस फंदे को सीधा करेंगे। जैसे मैंने आपको फ़र्स्ट रो से बताया है वैसे ही सेम आपने यहाँ से बनाना स्टार्ट कर देना है। फिर आप आगे आगे बनाते जाएँगे तो इस तरह से देखिए ये ब्यूटीफुल बहुत ही प्यारा देखिए डिज़ाइन आपका बनकर रेडी हो जाएगा। तो अगर आज की वीडियो आपको मेरी पसंद आई हो, मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं फिर मिलूंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.